मा भगवती के 51 शक्ती पीठो के बारे में आपने तो सुना ही होगा लेकिन 51 शक्ती पीठो में से एक ज्वाला मुखी मंदिर जो कि काफी प्रसिद है आज हम आपको उस मंदर के बारे में बताने वाले हैं इस मंदिर को जोता वाली मंदिर के नाम से भी जाना जाता है पौराणिक मानेताओं के अनुसार इस्थान पर माता सती की जीब कीरी थी यहां माता ज्वाला के रूप में विराजमान है और भगवान शेव यहां उनमत भैरव के रूप में स्थित है इस मंदिर का चमतकार यह है कि यहां कोई मूर्टी नहीं है बलकि प्रीथवी के गर्ब से निकल रही नौ ज्वालों की पूजा की जाती है आज तक इसका कोई रहस्य नहीं जान पाया कि आखिर यह ज्वाला यहां से कैसे निकल रही है कई भू विज्यानिक कई किलोमीटर की खुदाई करने के बाद भी यह पता नहीं रगा सके कि यह प्राक्रतिक गैस कहां से निकल रही है साथ ही आज तक कोई भी इस ज्वाला को बुझा भी नहीं पाया है आए जानते हैं जौला देवी की जौला का रहस्य क्या है इसके पीछे धार्मिक या विज्यानिक मानेताएं क्या है जौला देवी मंदिर में बिना तेल और बाती के नौ जौलाएं जल रही है जो माता के नो स्वरूपों का प्रतीक है मंदिर में एक सबसे बड़ी ज्वाला जो जल रही है वह ज्वाला माता है और अन्य आठ ज्वालाओं के रूप में मा अनपूर्णा, मा विंद्यवासिनी, मा चंडी देवी, मा महलक्ष्मी, मा हिंगलाज माता, देवी मा स्वर्स्वती, मा अंभिका देवी एवं मा अंजी जॉला देवी के मंदिर का निर्मान सबसे पहले राजा भूमी करवाया था इसके बाद 1835 में महाराजा रणजी और राजा संसार्चन ने इसका पुनह निर्मान करवाया था ब्रिटिस सामराजु के दुरान मंदिर की ज्वाला जानने के लिए जमीन के नीचो दबी उज़ा का पता लगाने के लिए काफे कोशिश की गए लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं लगा अजादी के बाद भी कई भूग कारिक ज्वाला है मंदिर से निकलती ज्वाला का रहस्य आज भी बना हुआ है ज्वाला देवी की ज्वाला से संबंदित एक पौरानिक कथा भी है कथा के अनुसार भक्त गौरकनात मा ज्वाला देवी के बहुत बड़े भक्त थे और हमेशा भक्ती में लीन रहते थे एक भूक लगने पर गोरखनात ने मां से कहा कि मां आप पाने गरम करके रखे तब तक मैं भीक्षा मां कराता हूं जब गोरखनात भीक्षा लेने गए तो वापस लोट कर नहीं आए मानेता है कि यह वही ज्वाला है जो मां ने जिलाई थी और कुछी दूरी पर बने कुण्ड के पानी से भाप निकलती प्रतीत होती है इस कुण्ड को गोरखनात की डिब्बी भी कहा जाता है मानेता है कि कल्यूक के अंत में गोरखनात मंदिर वापस लोट कर आएंगे और तब तक ज्वाला जलती रहेगी बाशा अकबर ने मंदिर की ज्वाला के बारे में सुना तो उसने अपनी सेना बुलाकर इस ज्वाला को बुझाने के लिए कई बार कोशिश की लेकिन कोई भी मंदिर की ज्वालाओं को बुझा नहीं पाया और सवा मन के सोने का छटर चड़ाने पहुचा लेकिन माता ने उसे स्विकार नहीं किया और रह गिर कर किसी अन्य धातु में बदल गया यह धातु कौन सा है इसका आज तक किसी को पता नहीं चला ज्वाला माता के मंदिर को लेकर ध्यानो भगत की कहाने भी प्रसिद है कथा के अनुसार ध्यानो भगत ने अपनी भगती सिद्ध करने के लिए अपना शीश मा को चड़ा दिया था मानेता है कि जो भी भक्त सच्चे मन से मा से जो भी मांगता है उसकी हर इच्छा पूरी होती है कोई भी मा के दरबार से खाली नहीं जाता माजवाला देवी के रहस्य जानकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और ऐसे ही देखतरी है आमेलोध्याना धन्यवाद